अगर आप लोग Bihar BEd combined entrance examination test के न्यूनतम कट ऑफ को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कट ऑफ कब जारी होगा और इसके लिए न्यूनतम कट ऑफ NOU के द्वारा जो जारी की गई है वह क्या है, तो देखते रहे।
दोस्तों स्वागत है आपके अपने YouTube channel Samrat sir mathematics पर। हेलो फ्रेंड्स, मैं Samrat Sir.
देखिए, कोई भी कट ऑफ रिजल्ट जारी होने के बाद ही जारी किया जाता है, तो इसलिए इस बार भी कट ऑफ जो होगा फाइनल कट ऑफ जारी होगा रिजल्ट जारी होने के बाद ही। उसमें ही देखा जाएगा कि विद्यार्थी ज़्यादा से ज़्यादा कितना स्कोरिंग कर रहे हैं, उसके आधार पर ही कट ऑफ जारी की जाएगी। लेकिन NOU के द्वारा न्यूनतम कट ऑफ जो तय है वह इस वीडियो के अंत में जानेंगे। उससे पहले आप महत्वपूर्ण न्यूज़ को जानें। और
बीएड की कंबाइंड एंट्रेंस टेस्ट बाद होने वाली काउंसलिंग इस बार बदले हुए नियम से होगी। काउंसलिंग गेट की तर्ज पर कराई जाएगी। बदले हुए नियम में विद्यार्थियों से कॉलेजों की चॉइस फिलिंग पहले ले ली जाएगी, उसके बाद काउंसलिंग होगी। जबकि पिछले साल पहले काउंसलिंग हुई थी, फिर कॉलेजों का चॉइस मांगा गया था। नियम के मुताबिक सीईटी का रिजल्ट घोषित होने के बाद कट ऑफ जारी किया जाएगा। कट ऑफ के अंदर आने वाले अभ्यर्थी ऑनलाइन कॉलेजों का चॉइस भरेंगे। अभ्यर्थियों को सभी कॉलेजों को अपने चॉइस में भरना होगा। यदि 340 कॉलेज हैं तो इन सभी को अपने चॉइस में अपनी इच्छा अनुसार क्रमवार देना होगा। चॉइस फिलिंग के लिए 10 दिन का वक्त मिलेगा। चॉइस के साथ ही काउंसलिंग फीस जमा करनी होगी। अभ्यर्थियों के प्राप्तांक के अनुसार पहले राउंड के तहत कॉलेज आवंटित कर दिए जाएंगे। अब उन्हें काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा, जहां उनके प्रपत्रों की जांच होगी। इसमें सब कुछ सही पाए जाने पर अभ्यर्थियों को फिट फॉर एडमिशन का सर्टिफिकेट मिलेगा। यहाँ अभ्यर्थी को दो हज़ार रुपये सीट एक्सेप्टेंस फीस देनी होगी। फिर अभ्यर्थी कॉलेज जाएंगे, यहाँ उनसे दो हज़ार रुपये घटाकर फीस ली जाएगी और नामांकन होगा। जो चॉइस नहीं भरेंगे वे नामांकन प्रक्रिया से वंचित हो जाएंगे। सीईटी में आरक्षित वर्ग का क्वालिफाइंग मार्क्स तीस और अनारक्षित वर्ग के लिए पैंतीस होगा। तो आप लोग जान ही चुके हैं कि आरक्षित वर्ग में जो भी आते हैं उनको तीस मार्क और अनारक्षित वर्ग के लिए पैंतीस मार्क होगा। इतने मार्क प्राप्त करने के पश्चात वे क्वालिफाई माने जाएंगे।
तो आप जान ही चुके हैं कि ये न्यूनतम कट ऑफ है, यानी इतना मार्क आप ले आते हैं तो आप क्वालिफाइंग माने जाएंगे। लेकिन जैसे जैसे काउंसलिंग आयोजित की जाएगी उसमें देखा जाएगा कि कितने विद्यार्थियों ने काउंसलिंग में भाग लिया, उसी के आधार पर फिर दूसरी कट ऑफ भी जारी की जाएगी। तो आइए इनसे संबंधित और महत्वपूर्ण न्यूज़ को जानते हैं।
आपके निकट का और आपके मनपसंद जो भी कॉलेज है उनको आप फर्स्ट स्थान दीजिए। उनके बाद फिर आपका मन जिसमें है, आपका जो सेकंड चॉइस है उनको फिलिंग कीजिए। यानी अपनी इच्छा अनुसार और निकट के अनुसार, सुविधा अनुसार कॉलेजों का चयन करें। क्या आप जहां रह रहे हैं, आप चाहते हैं कि हमें उस ज़िला में ही कॉलेज मिले, तो उस ज़िला के कॉलेज का चयन कीजिए फर्स्ट। यानी आपका मन जिस कॉलेज में एडमिशन लेने का है तो फर्स्ट चॉइस उनको रखिए। उसके बाद जिसमें लेने का मन है सेकंड चॉइस उसका रखिए। यानी आपके मार्क के अनुसार आपको कॉलेज आवंटित किए जाएंगे। ये ऑप्शन आपको NOU के वेबसाइट पर ही बाद में उपलब्ध कराई जाएगी। सीट बचने पर दूसरे राउंड की होगी काउंसलिंग। अगर फर्स्ट काउंसलिंग के पश्चात सीट अगर बच जाता है, एडमिशन फुल नहीं हो पाता है, तो सेकंड राउंड की काउंसलिंग आयोजित की जाएगी। अगर यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बीएड से संबंधित प्रत्येक न्यूज़ को जानने हेतु मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब। अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो ऑब्जर्वेशन लेसन प्लान से संबंधित सूचना है तो मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने।